Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। आज मैं यहाँ पे गणेश जी के लिए भोग बनाने जा रहे हैं, वो भी नारियल से। तो घर में गणेश जी आए हुए तो उनके लिए भोग तो बनाना ज़रूरी है। क्या बनाना है रोज़ रोज़ आप सोच रहे होंगे, तो आज यहाँ पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा यह रेसिपी जो है। तो मैंने यहाँ पे नारियल लिया हुआ है, फ्रेश नारियल लिया हुआ है, उसे मैंने यहाँ पे तोड़ कर लिया हुआ है अभी भी। तो नारियल को मैं यहाँ पे इसे निकाल देती हूँ। सारा नारियल धीरे से निकालना है आपको, चाकू से या चम्मच से, जैसे चाहे वैसे आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। सारा नारियल निकालने के बाद इसका जो ऊपर वाला ब्राउन वाला पार्ट है उसे हमें यहाँ पे हटाना होगा। वाइट वाला पार्ट ही यूज़ करना है। आप चाहे तो यूज़ कर सकते हैं, अगर थोड़ा सा रेसिपी जो है का थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन लगता है तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इसे निकाल देती हूँ। आप चाहे तो चाकू से निकाल सकते हैं या फिर जो आलू छिलने होता है उसका भी, उसी का यूज़ करके भी आप इसे निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चाकू से निकाल देती हूँ इसे इस तरीके से। धीरे धीरे से निकालना है, चाकू हाथ को लग सकता है तो ध्यान रहे यहाँ पे। इस तरीके से मैं यहाँ पे इसे निकाल देती हूँ सारे नारियल को। आप जितना चाहे उतना नारियल यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो नारियल से बना रही हूँ इसे। आप चाहे तो यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं, जो नारियल का बुरा बुरादा जो मार्केट में मिलता है। अगर आपको मार्केट से लाना नहीं होता है, घर में बारिश आ रही है तो बाहर, तो आप घर पे ही नारियल का बुरादा बना सकते हैं। उसका वीडियो भी मेरे यहाँ पे चैनल पे है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं या फिर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सारे नारियल को निकाल दिया हुआ है, ऊपर वाला जो हिस्सा है। अब यहाँ पे नारियल को हमें यहाँ पे कद्दूकस कर लेना है। आप चाहे तो मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं या फिर चाकू से कट कर कर मिक्सर जार में डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे कद्दूकस कर लिया हुआ है। तो कद्दूकस करने के बाद इसे हमें यहाँ पे मिक्सर जार में डालना होगा। तो मैं यहाँ पे मिक्सर जार ले लेती हूँ ताकि इसका हमें यहाँ पे हल्का सा स्मूथ सा चाहिए, इस तरीके से लंग्स वगैरह नहीं चाहिए हमें। तो मैं यहाँ पे इसे दो बार ग्राइंड कर लेती हूँ, एक साथ नहीं करना है, नहीं तो ये अच्छी तरीके से ग्राइंड नहीं होता है। तो दो बार कर लेती हूँ। तो दो बार करने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से हमें चाहिए होता है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस के ऊपर मैंने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा हुआ है। कढ़ाई में दो चम्मच के करीब मैं यहाँ पे घी ऐड कर देती हूँ, या फिर एक चम्मच में भी आपका रेडी हो जाता है। तो घी डालने के बाद घी को हम हल्का सा मेल्ट होने देते हैं। घी हमारा मेल्ट हो जाने के बाद जो नारियल हमने मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड कर लिया हुआ है उसे मैं यहाँ पे इसे इसके अंदर ऐड कर देती हूँ। तो इसे हल्का सा भुनना है आपको, गैस फ्लेम जो है लो रखना है। हाई फ्लेम पे रखोगे तो इसका कलर चेंज होता है, तो हमें यहाँ पे इसका कलर चेंज नहीं करना है, तो ध्यान रहे यहाँ पे वाइट ही रखना है आपको कलर को। इसीलिए आपको अच्छी तरीके से इसका कच्चापन निकल जाने तक हल्का सा लो फ्लेम पे रखकर भूनना है आपको, इसे एकदम फ्राई करना है।
इसका जो जूसीपन है उसे निकल जाना चाहिए। हल्का कच्चापन निकल जाने के बाद इसका बढ़िया तरीके से स्मेल आता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हल्का हल्का सा ये ड्राई होता जा रहा है। बिल्कुल इसी तरीके से एकदम लो फ्लेम पे रखकर करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखें, नहीं तो ये जल सकता है। इसका कच्चापन निकल जाने के बाद तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दूध लिया हुआ है, जो नॉर्मली घर की कटोरी होती है उस कटोरी से एक कटोरी दूध लिया हुआ है। थोड़ा सा बाद में ऐड कर देती हूँ देखकर, थोड़ा सा बचा लिया हुआ है एक टेबल स्पून के करीब दूध जो है। दूध हमारा अच्छे तरीके से जो नारियल जो है ऑब्जर्व कर लेता है, तो सारा अच्छे से ये गाढ़ा होता जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ जैसे मावे जैसा बनते जाएगा ये। और जो बचा हुआ है दूध है उसे भी मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ। टोटल मैंने यहाँ पे एक कटोरी भर के दूध लिया हुआ है, आप कोई भी कप ले सकते हैं। ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, हल्का से इसी तरीके से लगातार आपको इसे मिलाते जाना है। अगर नहीं मिलाओगे तो नीचे तले को लग सकता है, फिर जल सकता है। तो देखिए बढ़िया तरीके से पैन भी छूट रही है। इसी तरीके से लगातार प्रेस करते हुए आप इसको बढ़िया तरीके से पकाना है यहाँ पे। तो हमारे ये रेडी हो चुका है, देख सकते हैं जैसे जैसे मैं यहाँ पे इसे पका रही हूँ वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जा रहा है। तो हल्का सा गाढ़ा हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे आधा कप के करीब जो है चीनी लिया हुआ है। आप चाहें तो यहाँ पे पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसे मिला लीजिएगा। चीनी जैसा जैसा ये मेल्ट होता जाएगा वैसे वैसे ये हल्का सा पतला होता जाएगा, गीला होता जाएगा, आप देख सकते हैं। बाद में ये गाढ़ा होता जाएगा। इसी तरीके से लगातार आप इसे मिलाओगे तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का से गाढ़ा होता जा रहा है। इसमें मावे का टेस्ट लाने के लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा जो है, आप चाहे तो यहाँ पे मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, फ्रेश मलाई जो दूध के ऊपर आती है, या फिर आप मावा भी ऐड कर सकते हैं, घर में अवेलेबल है तो आप, नहीं है तो आप इस तरीके का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप जितना जो है मिल्क पाउडर लिया हुआ है। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, कंपनी का मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से आपको मावे की टेस्ट आता है, आपको मावा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे इसे भी डालने के बाद अच्छी तरीके से मिला लीजिएगा और इसे गाढ़ा होने तक अच्छे से पकाना है आपको। तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ये परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुका है नहीं, तो ये रेडी हो चुका है। तो ये हल्का सा ठंडा होने के लिए हम यहाँ पे छोड़ देते हैं ताकि बढ़िया तरीके से सेट हो सके। तो मैं यहाँ पे इसके छोटे छोटे से बॉल्स बनाकर आपको दिखाती हूँ। अगर ये बॉल्स बन रहे हैं तो आप समझ लेना आपका ये परफेक्ट तरीके से डो रेडी हो चुका है हमारा रेसिपी के लिए, भोग चढ़ाने के लिए। तो ये रेडी हो जाने के बाद इसे हम हल्का सा ठंडा होने देते हैं। ठंडा हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया हुआ है, एक टेबल स्पून के करीब। या आप चाहे तो यहाँ पे हाथ से भी कर सकते हैं। अगर इस तरीके से चम्मच से बनाओगे तो सारे एक जैसे ही बन के रेडी हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसके लड्डू बना रही हूँ, नारियल का लड्डू, जो Fresh nariyal ke laddu बनाने जा रहे हैं। बहुत ही टेस्टी और यमी लगते हैं, सॉफ्ट और टेस्टी भी हैं। और यहाँ पे साइड में नारियल का बुरादा भी लिया हुआ है, तो ये होममेड नारियल का बुरादा है।
तो नारियल को, नारियल के बुरादे को अच्छी तरीके से हम कोट कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हम लड्डू बना लेते हैं सारे। तो हमारा सिंपल सा टेस्टी सा यमी सा लड्डू रेडी हो चुके हैं भोग के लिए। आई होप वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे सारे लड्डू बना लेती हूँ एक एक करके, एक ही साइज़ में बन के रेडी हो जाते हैं। आप छोटे बड़े आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं यहाँ पे जो नींबू का साइज़ होता है उसी के साइज़ से बना रही हूँ। तो देखिए एक एक करके इसी तरीके से हम बना लेते हैं। और सिंपल सा टेस्टी सा मज़ेदार हमारा नारियल के लड्डू रेडी हो चुके हैं। देखिए कितना और यमी लग रहा है ना, टेस्टी भी लग रहा है। तो गणपति के लिए आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गणेश जी के लिए भोग भी चढ़ाएगा। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं ऐसे मज़ेदार रेसिपी के साथ। आप भी यह रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल और ईजी है बनाना, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।